इस मॉड्यूल में हम causal comparative research in terms of research design इसके बारे में गुफ्तगू करेंगे जी। काजुअल कंपैरेटिव स्टडीज़ वो वाली रिसर्चेज़ हैं जिनमें आप किसी चीज़ के हो जाने के बाद उसको उसकी कॉजेज़ के साथ मुंसलिक करते हैं। मसलन है ये भी रिलेशनशिप की एक टाइप, लेकिन इस रिलेशन में ये है कि कॉन्सिक्वेंस जो है वो आपको नज़र आ गया तो फिर आप उसकी कॉजेज़ के ऊपर गौर करते हैं। मसलन रिलेशनशिप बिटवीन, अब इसमें एक इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वेरिएबल इसलिए कहा गया कि डिपेंडेंट जो था वो पहले से हो गया, उसकी अकरेंस हो गई और वो नज़र आ गया। मिसाल के तौर पे हम कहते हैं कि आ, लोगों की साइकोलॉजिकल हेल्थ पे क्या असरात होते हैं ज़लज़ले के। इसमें वजह जो चीज़ लोगों की साइकोलॉजिकल हेल्थ के बदलने में जो चीज़ वजह बनी वो ज़लज़ला था। ज़लज़ला गुज़र जाने के बाद आप उसके इफ़ेक्ट देख रहे हैं। ज़लज़ला आपका मैनिपुलेटेड वेरिएबल नहीं था, आपकी चॉइस से, आपके सिलेक्शन के टाइम पे, आपके सिलेक्ट किए हुए एक्सटेंट पे वो नहीं आया। वो एक नेचुरल अकरेंस थी जो हो गई। वो इंडिपेंडेंट वेरिएबल कहला सकता है क्योंकि उसकी वजह से लोगों की साइकोलॉजिकल हेल्थ बदली, लेकिन उसका होना आपके इख्तियार में नहीं था। उसके होने से जो डिपेंडेंट वेरिएबल में चेंजेस आई आप उनको स्टडी करना चाहते हैं, तो हम कहेंगे ये जो रिसर्च है ये काजुअल Comparative Research है, यानी कॉज के गुज़र जाने के बाद उसके डिपेंडेंट वेरिएबल पे जो असरात हुए उन असरात को आप स्टडी करना चाह रहे होते हैं और फिर आप उन असरात के ज़रिए से कॉज उसको कनेक्ट करते हैं उसकी कॉज के साथ, जो कि ये कॉजेशन बहुत अच्छे तरीके से हर दफ़ा डायरेक्टली कनेक्टेबल नहीं होती। ये रिलेशनशिप जो बनता है ये हमेशा एट्रीब्यूटेबल नहीं होता कि लोगों की साइकोलॉजिकल हेल्थ में जो कुछ तब्दीली नज़र आई आप पूरे कॉन्फिडेंस से इसको एट्रीब्यूट नहीं कर सकते कि इसकी वजह अर्थक्वेक था। मुमकिन है कि अर्थक्वेक के आने से पहले भी उनके कुछ साइकोलॉजिकल हेल्थ इश्यूज़ एग्जिस्ट करते हों, इसकी वजह से उनमें वो ट्रिगर हो गए हों, ज़्यादा हो गए हों, कम हो गए हों, लेकिन उनका होना पूरे का पूरा इसकी साथ एट्रीब्यूटेबल नहीं हो सकता एट टाइम्स। तो इस तरह की तमाम रिसर्चेस जिनमें डिपेंडेंट वेरिएबल पे असर हो चुका है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल माजी का किस्सा था जो गुज़र चुका, आप डिपेंडेंट वेरिएबल को स्टडी कर रहे होते हैं और उनके दरमियान एक कॉजेशन से इनको कनेक्ट करना चाह रहे होते हैं। ऐसी रिसर्चेज़ को हम कहते हैं कि ये Causal कंपैरेटिव रिसर्चेस हैं। Causal कंपैरेटिव स्टडीज़ का भी प्रोसीजर उसी तरह से है जैसे बाकी रिसर्चेज़ में होता है जी। रिसर्च क्वेश्चंस हैं, फिर आप कोई ग्रुप ले लेते हैं, ग्रुप ऑफ वेरिएबल्स ले लेते हैं जिनमें से कुछ जिनकी अकरेंस हो चुकी है और जिस पे असरअंदाज होना था उसको आप देखना शुरू कर लेते हैं, और इसके अंदर फिर आप बिल्कुल उसी सीक्वेंस में सैंपल लेते हैं, इंस्ट्रूमेंट्स डेवलप करते हैं, उन इंस्ट्रूमेंट्स के डाटे को आप इंटरप्रेट करते हैं, एनालिसिस करके इंटरप्रिटेशन करते हैं। तो ये वही सारे स्टेप्स हैं जो इससे पहले के तमाम डिज़ाइंस में भी आपने देखे, सिर्फ आप उस सिचुएशन के हिसाब से उनके कंट्रोल्स को, उनके टूल्स को, उनके इंटरप्रिटेशन की टेक्निक्स को, एनालिसिस की टेक्निक्स को, इंटरप्रिटेशंस के तरीक़ों को एडजस्ट करते हैं अपने डिज़ाइन के साथ। लेकिन अगर आप सीक्वेंस वाइज उनके स्टेप्स को देखें तो ये वही स्टेप्स होते हैं जो कि इससे पहले तमाम मॉडल्स में भी या तमाम डिज़ाइंस को पढ़ते हुए भी हम उनमें इन स्टेप्स का ज़िक्र कर चुके हैं।